अपने पहले पोस्ट में अभी नेतरी और शोशल एक्टिविस्ट एंजलीना जॉली अफजलीना ने एक अफगानी लड़की के हाथ से लिखे पत्र के तस्वीर सांज़ा की है। एंजलीना का कहना है कि उन्हें ये पत्र अफगान में रहने वाली एक लड़की ने दिया है। जो वहाँ पर हुए तालिबान के कबजे से घबराई हुई है। बता दे कि तालिबान के कबजे के बाद से अफगानिस्तान के लोगों की सुरक्षा के लिए हर जगा प्रातना की जा रही है। वहां की महिलाएं खुद को असुरक्षित महसूस कर रही है और उन्हें कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस पोस्ट में लड़की ने बताये कि कैसे तालिबान की हुकुमत आज जाने से उन्हें स्कूल जाने में दिक्कत हो रही है और उसके पास और उसकी आसपास डर का महौल है लड़की ने पत्र में लिखा हमारे पास सारे अधिकार थे हम अपने अधिकारों के लिए लड़ने के लिए अजाद थे लेकिन जब से वो आए हैं हमारे मन में डर का महौल है हमें लग रहा है कि हमारे सारे सपने हमसे छीन लिये जाएंगे एंजलीना जॉली ने लड़की के लिखे इस पूरे खत को अपने इंस्टाग्राम पर सांचा किया है इसके साथ ही उन्होंने महिलाओं की भी तस्वीर सांचा की है जो कैमरे को पीट दिखा कर खड़ी है उन लोगों की कहानिया भी जो इन लोगों की अधिकार के लिए अपनी अवास उठा रही है बता दे कि तालिबान की अफगानिस्तान पर कबजे के बाद से वहां तहशत का महौल हो गया है जहां एक तरफ बहुत से लोग देश छोड़ कर भाग रही है तो वहीं दूसरी तरफ महिलाओं तालिबान के खिलाफ विरोध प्रदेशन कर रही है तालिबान का कहना है कि उनसे किसी को खत्रा नहीं है और वो सभी रास्ट से अच्छा वहबार कर रही है तालिबान के कबजे की बाद से वहां की सिनिमा को लेकर भी कई तरह की सवाल उठ रही है एक लंबे समय के बाद से अफगानिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में करांती आई थी सभी ये बात जानते हैं कि तालिबान वहां की सिनिमा को आजादी नहीं देंगे वहां की मशूर पॉप गाई का अर्यानस सहीद भी अफगानिस्तान छोड़ कर अमेरिका जा चुकी है ऐसे में चिंता जटाई जा रही है कि तालिबान के रहते अफगानिस्तानी सिनिमा का क्या होगा तो ऐसे ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर आप देखते रहिए इन खबर